नमस्ते, कैसे हैं आप सब। मैं Shakti Payal Goda आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे और आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और सेल्फ लव में होंगे। आज फिर मैं आप सभी के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। मेरे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मुझे पूछते हैं कि मैम ऐसा क्यों होता है कि हम बार-बार रिश्तों में हर्ट अट्रैक्ट करते हैं, डिसरिस्पेक्ट अट्रैक्ट करते हैं या टॉक्सिसिटी को अट्रैक्ट करते हैं, और हमें क्या करना चाहिए जिससे कि हमारा ये एक्सपीरियंस पूरी तरह से बंद हो जाए या बदल जाए। तो मैं आपको ऐसे तीन मेजर रीजंस बताऊंगी इस वीडियो में जिसके वजह से आपके साथ ये प्रॉब्लम हो रही है, ये चैलेंज आपको बार-बार, अ, एक्सपीरियंस में आ रहा है। ये वीडियो को अंत तक जरूर देखें और मैं साथ में ये भी बताऊंगी कि आपको क्या करना चाहिए इसके लिए। अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर से कर दे। इस चैनल पे हम बात करते हैं सेल्फ लव को एनहांस करने के ऊपर और कैसे अपनी ड्रीम लाइफ को मैनिफेस्ट करें अपना प्यार बढ़ाते हुए अपने लिए। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं मेजर तीन रीजंस जिसके वजह से आपके साथ ऐसा हो रहा है। पहला रीजन ये है कि आपके इनर वर्ल्ड में बहुत सारा हर्ट पड़ा है, बहुत सारा ट्रॉमेटिक पास्ट पड़ा है, बहुत सारे अनरिजॉल्व्ड इश्यूज पड़े हैं। आपकी एक जर्नी रही है बचपन से लेके अब तक, और कई बार ऐसा होता है कि आपका जो चाइल्डहुड रहा है उसमें बहुत सारी चीजें आपके साथ हुई हैं और उनको आप अभी तक हील नहीं कर पाए हैं। बहुत सारे ऐसे अनरिजॉल्व्ड इश्यूज है जिसको आप रिजॉल्व नहीं कर पाए हैं। तो जब आपकी हीलिंग नहीं हुई और आपके अंदर वो हर्ट की एनर्जी पड़ी है, बहुत सारा पेन पड़ा है, तो आप ऐसे ही लोगों को और सिचुएशंस को अट्रैक्ट करेंगे जो बार-बार आपको उसी एक्सपीरियंस में डालेंगे। क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहता है you are given who you are and not what you want. तो आप चाहते बहुत अच्छी चीजें हैं, लेकिन अगर आप अंदर से वैसे नहीं हैं, अगर आपके अंदर बहुत कुछ पेन पड़ा है, तो आप ऐसे ही लोग और ऐसी ही सिचुएशंस अट्रैक्ट करेंगे जो बार-बार आपको पेन देके जाएगी। दूसरा रीजन ये है कि आपका अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत कम है। देखिए, जब आपका कॉन्फिडेंस ही नहीं है, जब आपका अपने लिए बिलीफ नहीं है, आपके अंदर खुद के लिए बहुत सारे डाउट्स पड़े हैं, आपका सेल्फ एस्टीम लो है, आपको खुद के लिए स्टैंड लेते नहीं आता है, तो कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी ऐसी है कि आप डायरेक्टली इनडायरेक्टली लोगों को अलाउ करते हैं कि वो आपको हर्ट करके जाए, आपसे बुरा व्यवहार करके जाए, आपको डिसरिस्पेक्ट करके जाए, आपके साथ कुछ भी नेगेटिव करके जाए, क्योंकि आपकी ओवरऑल एनर्जी ही वही है। याद रखना, world is a mirror reflection of who you are. आप जो अंदर है वही बाहर से लोग आपको देखे जाएंगे। तो अगर बहुत सारा हर्ट है, पेन है, सेल्फ डाउट है, कॉन्फिडेंस नहीं है, स्टैंड लेते नहीं आता है, आपकी, अ, सेल्फ इमेज भी छोटी है, डिस्टॉर्टेड है और, अम, बहुत सारी डिस्ट्रक्टिव आइडेंटिटीज पड़ी है, तो लोग ऐसे ही आएंगे जो बार-बार आपको ऐसे ही एक्सपीरियंस देंगे जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस और ज्यादा कम हो, आप और ज़्यादा अपने बारे में जो है खराब सोचे या बार बार आपको पेन मिले या ऐसा कुछ हो जिससे आपकी सेल्फ इमेज और ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती रहे, क्योंकि वही आपका इनर वर्ल्ड है। तो आपके रिश्ते दूसरों के साथ वही होगा जैसा रिश्ता आपका आपके साथ है आंतरिक दुनिया में। आपकी कॉन्शियसली तो हो सकता है आप अपने बारे में अच्छा सोच रहे हैं, आप सेल्फ हेल्प बुक्स पढ़ रहे हैं, आप मोटिवेशनल वीडियोस देख रहे हैं, आप अफर्मेशंस कर रहे हैं, लेकिन अंदर आपका सबकॉन्शियस माइंड अभी भी हील नहीं हुआ है, ट्रांसफॉर्म नहीं हुआ है, वही वही सब चीजें पड़ी, आप वही एनर्जी में स्टक है, तो आप जो है ऐसी ही चीजें अट्रैक्ट करेंगे। तीसरा ये भी है कि अगर आपका सेल्फ लव कम है तो आपकी इमोशनल डिपेंडेबिलिटी दूसरों के ऊपर बहुत है। आपकी ऐसी डिपेंडेबिलिटी है कि कोई आए और आपको खुश करे, कोई आए और आपको प्यार करे, कोई आए और आपकी केयर करे। तो जब हमारी एक इमोशनल डिपेंडेबिलिटी होती है दूसरों के ऊपर, हमारी खुशी दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट है, हमारा प्यार दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट है, हमें ऐसा लगता है कि हमें किसी की जरूरत है कॉन्स्टेंटली खुश रहने के लिए, पॉजिटिव रहने के लिए, तो हमारी डिपेंडेबिलिटी बहुत ज्यादा हो जाती है दूसरों पे। और क्योंकि हम डिपेंडेंट है, ओवर डिपेंडेंट है, तो हम ओवर गिवर भी हो जाते हैं, हम बहुत ज्यादा देने लगते हैं। और हम एक्सेस में जब देते हैं तो हम और ज्यादा खाली हो जाते हैं, हम पहले से ही खाली है और और ज्यादा दे रहे हैं और खाली हो जाते हैं। और जब अंदर खालीपन है तो उसको कोई नहीं भर सकता, है ना। और जब आप बहुत ज्यादा दे रहे हैं तो अल्टीमेटली आपको हर्ट ही मिलने वाला है, क्योंकि फिर सामने से तो वैसा रिस्पॉन्स आने से रहा, क्योंकि सामने वाला भी बंदा जो है वो अपने जर्नी में है, तो उसको भी नहीं समझ में आता है कि भाई आप क्या ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और आपकी अपनी इनसिक्योरिटी है इसलिए आप एक्सेस भी दे रहे हैं। तो जब डिपेंडेबिलिटी दूसरों के ऊपर ज्यादा हो जाती है, आप बहुत ज्यादा रिश्तों में हर्ट अट्रैक्ट करते हैं, टॉक्सिसिटी को अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि आपका प्यार खुद के लिए ही कम है। तो करना क्या है, मेरा तो आंसर हमेशा से यही रहा है और यही रहेगा कि सेल्फ लव के ऊपर काम करें, अपने सेल्फ लव को बढ़ाएं। जब आपका सेल्फ लव बढ़ेगा, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। सेल्फ लव का मतलब ही ये है कि आप अपनी हीलिंग करें, अपने आप को ट्रांसफॉर्म करें, अपने इनर चाइल्ड को हील करें, अपने जो भी पास्ट ट्रॉमाज है या जो भी अनरिजॉल्व इश्यूज है उसको रिजॉल्व करें, अपना ध्यान अपनी ओर लेके आए। तो ये बहुत जरूरी है। World is a mirror reflection of who you are. तो अगर आप कुछ ऐसा अट्रैक्ट कर रहे हैं जो आप नहीं चाहते, तो आपको अपने भीतर बदलाव लाना है। जब आप बदलेंगे, आपकी दुनिया भी बदलेगी। तो सीखिए एक सेल्फ लव कैसे करना है। मैं आप सभी को इनवाइट भी करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मेरे 21 दिन के प्रोग्राम में, जहाँ मैं आपको सेल्फ लव कैसे करना है, कैसे बढ़ाना है, ड्रीम लाइफ को कैसे मैनिफेस्ट करना है, रिश्तों को कैसे बेहतर बनाना है, अनरिजॉल्व इश्यूज को कैसे रिजॉल्व करना है, हील करना है, कैसे अपनी सेल्फ इमेज को ट्रांसफॉर्म करना है, इनर चाइल्ड को कैसे हील करना है, वो सब सीखेंगे आप 21 दिन मेरे साथ लाइव एक घंटा रोज मैं आपके साथ रहूँगी इस जर्नी में, और आपके साथ इस जर्नी में रहते हुए मैं आपको सेल्फ लव सिखाऊँगी, manifestation सिखाऊँगी और आपकी मदद करूँगी आपकी ड्रीम लाइफ मैनिफेस्ट करने में। दूसरी बैच मेरी ऑलरेडी चालू हो गई है और तीसरी बैच मैं अभी आगे जाके चालू करने वाली हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने डिटेल्स दे दी हैं, आप कांटेक्ट करें और तीसरे बैच के लिए अपने आप को enrol करें। और बहुत सारे वीडियोस मैंने इस यूट्यूब चैनल पे भी अपलोड किए हैं सेल्फ लव के बारे में, तो उन्हें ध्यान से सुने, नोट्स बनाएँ और अपनी ज़िंदगी में सेल्फ लव को जो है एनहांस करें। ये ईयर को एक ऐसा साल बनाएँ जहाँ पे आप अपनी सेल्फ लव की जर्नी को शुरू शुरुआत करें सेल्फ लव की जर्नी पे। और अगर आपने शुरुआत कर दी है तो आप इसे और आगे बढ़ाएँ। Let this year be a year of self love, a year of manifestation. और फिर आप देखेंगे कि लाइफ कितनी ब्यूटीफुल हो जाएगी, कितनी इजी हो जाएगी। It is possible. I would just say loving and fulfilling relationships is your birthright, and you must claim it from the universe by working on yourself. Love yourself and everything else will fall in place. Lots of love and blessings. Thank you so much for listening to me.